हेलो गाइस, कैसे हो सब लोग? उम्मीद है सब मस्त होंगे, मजे में होंगे। गाइस आज हम लोग खेलने वाले हैं last island of unknown 15 days का बिल्कुल fresh video. I know I know I know कि गाइस पहले काफ़ी लेट हो चुका है एंड दूसरी बात यह है कि आप लोग मेरे से बार बार कह रहे थे कि भाई ये कंप्लीट सीरीज़ बनाओ last island unknown 15 days की, 15 दिन की जो कंप्लीट सीरीज़ रहती है। बट यार कहीं ना कहीं मेरी मिस्टेक है, मैं आपसे माफ़ी माँगता हूँ कि मैं कंटिन्यू नहीं रहता हूँ अपने चैनल पे। बट अब भी मैं बिल्कुल कंटिन्यू आ गया है यूट्यूब पे और आप लोग देख भी रहे होंगे कि मैं free fire का भी लाइव कर रहा हूँ। तो गाइज़ बने रहिए हमारे साथ एंड अब हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं last island का सीरीज़। आज है हमारा पहला एपिसोड। देखो अभी मैं गेम ऑन कर रहा था और काफ़ी सारे टाइम के बाद, आप लोगों को पता ही होगा कि with in six to eight month के बाद मैं गेम पे आया हूँ और काफ़ी ज़्यादा लंबा अपडेट के बाद मैं एक सर्वर पे गया, वहाँ पे मैंने झोंपड़ी भोंपड़ी सब बनाई। बट यार वो क्या हो गया कि सीन की यहाँ पे वो रेड हो गई विद इन थर्टी मिनट्स। अभी मैं ज़रा सर्वर से बैक गया ही था और फिर मैं वापस लौटा तो यार मेरा बेस किसी ने उड़ा दिया था। आप लोगों को तो पता पता ही होगा कि कितनी मेहनत लगती है बेस के रिसोर्सेज कलेक्ट करने में। ज़्यादातर मेहनत मेरी स्टोन कलेक्ट करने में लगी थी और जैसे ही मैंने लेवल टू का कर दिया था, बट यहाँ पे एक मिस्टेक हो गई थी मेरे से कि मैंने लॉक नहीं लगा रखा था, तो जो भी ऐरा गहरा नत्थू गहरा वो मेरे घर में घुस के मेरा रेड कर दिया। इतना भाई बोट गेम प्ले था मेरा। तो कोई बात नहीं, अभी हम लोग स्टार्टिंग करेंगे, शुरुआत करेंगे बिल्कुल बेसिकली जो घर बनता है घर से स्टार्ट करेंगे और जो भी चीज़ें हमें चाहिए होंगी मैं आपको पूरा गाइड करूंगा। जितना मैंने सीखा है, जितना मैंने खेला है मैं आपको बताऊंगा। और गाइज अगर आप के पास एक हैवी फ़ोन है, जैसे कि मान के चलो तीन जी बी का, चार जी बी का, पाँच छः सात आठ बारह जी बी का, तो आप इस गेम को डाउनलोड कर सकते हो। अगर एक survival game अगर आप खेलना चाहते हो तो आपके लिए एक एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा होने वाला है इस गेम का। और इस गेम के जो ग्राफिक्स हैं आपको गेम में दिखाएंगे कि ग्राफिक्स कितने हार्ड हैं इस गेम के। तो अभी हम लोग ये गेम खेलने वाले हैं। चलिए तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। और अभी की बात की जाए तो अभी आ, मैं मोबाइल पे खेल रहा हूँ गेम, जो भी मोबाइल पे खेल रहा हूँ। तो अभी हम लोगों ने सर्वर जो है वो मैं हाइड कर दूंगा, तो सर्वर पे चलते हैं एंड एक बढ़िया सा हम लोग घर देख, बढ़िया सा मैप में जगह देखते हैं जहाँ पे हम अपना ठिकाना बना सकें। ओके, तो अभी सर्वर लोड हो रहा है, थोड़ा सा टाइम ले रहा है। तो और भाई कहाँ पटक दिया मन ने, कोई बात नहीं। तो हम लोग को इन्होंने पटक दिया है रेगिस्तान में, और रेगिस्तान में देखो दूर दूर तक, अरे कहाँ पे हूँ मैं, अरे भैया कहाँ पे हूँ मैं। चलो तो मैं यहाँ पे हूँ, मैं अपनी लोकेशन ही भूल गया था लोल। चलो तो जूम यहाँ से होता है। ओके, तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें पहले आत्महत्या करनी पड़ेगी। एक बढ़िया सी लोकेशन में हम लोग पहुँच जाते हैं। यहाँ पे हम मैं कर लेता हूँ सेल्फ एंड अभी जैसे ही दोबारा लोड होगा हम एक अच्छी सी जगह पे जाएंगे और जहाँ पे हमें रिसोर्सेज अच्छे मिले मेरे हिसाब से, ठीक है। तो अभी हम लोग, अरे भाई ये किसका मकान है यहाँ पे? बंदे के पास जा तो रहे हैं, कहीं ऐसा ना होना कि बंदा ऐसे हमें ये बोले मेरे अंगने में तुम्हारा क्या काम है। हेलो सर जी, गेट खोलो, बाहर देखो कौन आए हैं। अरे द्वार बालो कन्हैया से कह दो घर पे तुम्हारे गरीब आ गया है। सही में सुदामा ही बन के घूम रहा है। चलो भाई, तो अभी हम लोग इसके बेस को छोड़ते हैं और काफ़ी यार अच्छी जगह पे बना रखा है इसने। देखो एक साइड स्नो है और एक साइड मैदान, एक साइड बर्फ़ है तो एक साइड मैदान। भाई क्या क्या गजब, देखो ये बर्फ़ के इफेक्ट यहाँ पे स्टार्ट हो गए। दोनों के बॉर्डर पे घर बनाया है भाई, यानी कि बंदा जब चाहे बर्फ़ का मज़ा ले सकता है, जब चाहे भाई सर्दी का या ओ सॉरी सर्दी का बोलो गर्मी का मज़ा ले सकता है, ठीक है। तो हम भी अपना जो मकान है, अपनी झोंपड़ी है, अरे ये क्या है शार्क सा, ये शार्क सा पता नहीं क्या होता है, मेरे को पता नहीं है गाइस, जिसको मालूम हो वो मेरे को बताना ये शार्क सा क्या निशान बन के आता है। तो अभी हम लोग चलेंगे, हम्म, हम लोग चलेंगे सड़क के ज़्यादा नज़दीक हम लोग घर नहीं बना सकते, तो मैं यहाँ पे मार्क कर रहा हूँ और अपने मार्ग की तरफ बढ़ रहा हूँ और मार्ग की तरफ बढ़ते बढ़ते हम लोग पहुँचेंगे वहाँ पे और फिर हम लोग बनाएंगे अपनी, अपने सपनों का मकान। अरे अपने सपनों का मकान बनाएंगे और वहाँ पे हम लोग रहेंगे और काफ़ी सारी चीज़ें हम लोग बनाएंगे इसमें। तो गाइज़ अगर जैसे आपको मेरे साथ खेलना है तो गाइज़ आप अपनी, अ, लियोस की आईडी जो है वो अपने कमेंट में, इस वीडियो के कमेंट में डाल देना, हम आपके साथ खेलेंगे, आपको रिक्वेस्ट भेज देंगे। तो अभी हम लोग बढ़ रहे हैं अपने निशान की तरफ और यहाँ पे सल्फ़र बहुत ज़्यादा है। गाइस जो भी फर्स्ट टाइम खेलेगा उसको मैं बता दूं कि सल्फ़र मैप में जो ये आपको चीज़ें दिखती हैं, जैसे कि ब्लू कलर है तो ये आयरन माइन है, ये मशरूम दिख रहा है इसको आप खा सकते हो। ये जो स्किनी कलर का पत्थर है, जो आकृति बन रही है उसको, अ, वो स्टोन है, और येलो कलर वाला सल्फ़र है। सल्फ़र आपका बेसिकली गन पाउडर या फिर काफ़ी सारी चीज़, ज़्यादातर तो ये गन पाउडर बनाने में ही यूज़ होता है। और ये भाई ये क्रिस्टल, मेरे को इसका इतना नॉलेज नहीं है, बट, बट ये भी माइन है, एनर्जी माइन है, ओके एनर्जी माइन है। तो इससे आपका सूट वगैरह कुछ बनता है एडवांस। अभी मैंने बनाया नहीं है, मैंने जब गेम ओपन करा तो भाई काफ़ी लंबा चौड़ा अपडेट आया था। लंबे चौड़े चौड़े अपडेट के बाद मेरे को काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो यहाँ पे नई देखने को मिली। और नई से मेरा मतलब ऐसा है कि बहुत सी ऐसी चीज़ें थी कि जिनमें काफ़ी आकृति बनी थी। अब मेरे को पता नहीं कि पहले से ही होती हैं या फिर भाई मेरे को ही दिखी ना हो या नहीं आई हो। तो चलो कोई नहीं, चेकआउट कर लेते हैं हम लोग। और अभी मैं मोबाइल पे खेल रहा हूँ और मोबाइल से ही रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो अभी भाई यहाँ पे हम लोग लकड़ी इकट्ठा कर लेते हैं। देखो अ, अगर आप इसमें घर बनाओगे तो सबसे पहले आपको लकड़ी तो करनी ही पड़ेगी, क्योंकि अगर आप सोच रहे हो कि मैं यार पत्थर का घर बना रहा हूँ तो मैं लकड़ी का क्या करूँगा, तो भाई सबसे पहले आपको लकड़ी से ही अपना घर का बन स्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा। उसके बाद आप पत्थर से उसको अपग्रेड कर सकते हो। एंड जैसे आप आयरन आप आयरन बार जब आप अपग्रेड करोगे तो आप इसमें आयरन वायर लगा सकते हो। तो अभी हम लोग लकड़ी की तलाश में हैं। हमें क्या है, हमें पांच जो पेड़ हैं वो क्रॉप करने हैं, ओ सॉरी चॉप करने हैं। भाई क्या पढ़ रहा हूँ मैं। गाइज यहाँ पे आपके जो मिशंस होंगे ना, जैसे आपको मिशंस हैं वो आपके लेफ्ट कॉर्नर पे यहाँ पे दिखेंगे। देखो यहाँ पे, यहाँ पे दिखेंगे जॉयस्टिक से ऊपर। ओके, तो यहाँ पे आपको मिशन दिखेंगे। उसके बाद आपको इसको कंप्लीट करना है। जैसे जैसे आप ये स्टार्टिंग के कंप्लीट करते रहोगे आपको फ्री में रिवॉर्ड, रिवॉर्ड मीन्स जो आपके सर्वाइवल में हेल्प करेंगी वो चीज़ें आपको मिल जाएंगी। तो अभी हम लोग फटाफट से चॉप कर लेते हैं एक और पेड़ को, और उसके बाद हम अपने घर का भाई घर बनाएंगे अपना। एक बंगला बने न्यारा जल्दी। अरे और हाँ एक और चीज़ है, जैसे आप चॉप करते हो तो अगर आप अपनी मूवमेंट बढ़ाना चाहते हो तो आप अपनी जॉयस्टिक को लेफ्ट राइट कर सकते हो। एक महानी बाबा ने मेरे को बताया था, जो कि यहाँ पे तपस्या पे लीन था, उसने मेरे को बताया कि भाई ऐसा किया कर तू। तो जैसे ही आप किसी पेड़ को चॉप करें, जैसे देखो अभी ये पेड़ है, इसको चॉप करना है तो जॉयस्टिक को मैं लेफ्ट राइट हिला रहा हूँ, जिससे कि मेरा करेक्टर पूरा हिल रहा है। और देखो कितनी स्पीड बढ़ रही है इसकी। ये अलग बात है कि मेरा <laughs> निशाना नहीं लग रहा, चलो कोई बात नहीं। अभी हमारा जो चोप होने थे कप, लकड़ियाँ, मैं पहले लड़कियाँ बोल रहा था, चलो चोप होनी थी लकड़ियाँ, वो हमने लोगों ने कर लिए हैं। अब हम लोग बनाएंगे अपना मकान, अपना मकान बनाने जा रहे हैं गाइस। ये ऊंची सी बिल्डिंग, ऊंची, सॉरी ऊंची सी घाटी पे बनाएंगे। ये घाटी है, पहाड़ी है, क्या है, कुछ भी बोलेंगे, जो भी है। यहाँ पे अपना मकान बनेगा सबसे ऊंचा। ये देखो ये सब नीचे है भाई, अपन ऊंचे में है। तो अपना जो मकान बनेगा वो मैं बनाऊंगा यहाँ पे।
तो सबसे पहले मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, बेस जो है वो बेस यहाँ पे लगा लेता हूँ। पहले देख लेता हूँ पूरे एरिया में बेस लग जाएगा ना, हाँ लग जाएगा। गाइज आप में से काफ़ी बंदे मेरे को बोलेंगे कि भाई ऐसे यहाँ पे मत बनाओ, यहाँ पे ये थोड़ा बुरा है, यहाँ पे ये बुरा है, बट यार नो प्रॉब्लम सर जी, मैं अभी सीख रहा हूँ। और गाइज एक बढ़िया बढ़िया जो बेस रहते हैं जिसको रेड नहीं कर पाते या फिर कुछ ऐसे ऐसे होते हैं बेस, ट्रैप्स होते हैं इसमें, तो उन पे भी मैं वीडियो आपके लिए बना दूंगा जो कि एडवांस यानी कि बिल्कुल लेटेस्ट जो मॉडल्स होंगे घर के। तो अभी तो मैं जस्ट जस्ट फन के लिए ऐसी चीज़ें बना रहा हूँ जिससे कि आपको भी कुछ सीखने को मिले। और कभी भी आप अगर इस गेम को खेलना चाहोगे तो भाई डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दी है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, अपने दोस्तों के साथ भी खेल सकते हो। दोस्तों के साथ कैसे खेलनी है उसका लिंक अभी आपको आई बटन पे आ रहा होगा, वो आप ज़रूर वीडियो देख लेना जो कि आपको काफ़ी हेल्प करेगा। और यहाँ पे अगर आप आओगे तो मेरे हिसाब से यार किसी और का वीडियो देख के मत आना, यानी कि इसने ऐसा बेस बना रखा है तो मैं भी ऐसा बनाऊंगा। यार अपने हिसाब से करना जो आपका दिल करे, चाहे आप छः बिल्डिंग <laughs> छः माले की बिल्डिंग बना दो या आप दस माले की बिल्डिंग बना दो। वैसे इसमें लिमिट रहती है कितनी ऊंचाई में आप वीडियो मंजिल बना सकते हो। तो अभी देखो मैं आपको बेसिक चीज़ें बता रहा हूँ जो कि मेरी रिसेंटली वीडियो में भी थी, जो कि मैं कंटिन्यू कर नहीं कर पाया, उसके लिए मैं तहे दिल से आपसे माफ़ी चाहता चाहता हूँ। बट अभी जो वीडियोज़ आएंगी वो कंटिन्यू आएंगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ऑटोमेटिकली ये मेरे को बता रहा है कि सिंगल डोर का मेरे को यहाँ पे लगाना है। और देखो मिशंस भी कंप्लीट हो रहे हैं। अब मेरे को यहाँ पे सीलिंग्स लगानी है चार, यानी कि छत लगानी है। तो जैसे ही मैं इसको आ, क्लिक कर रहा हूँ तो देखो अपने आप आपको सिखा रहा है कि छत लगानी है तो ये वाली छत आपको रहेगी। बाकी आप इसका जो स्ट्रक्चर है वो अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। तो देखो चार मैंने यहाँ पे स्लीपिंग बैग्स लगा दी, तो मेरे को रिवॉर्ड्स मिला है स्लीपिंग बैग। देखो स्लीपिंग बैग जो है वो काफ़ी ज़रूरी रहता है इस गेम में। आ, क्यों ज़रूरी रहता है? देखो अभी अगर मैंने स्लीपिंग बैग नहीं लगा रखा कहीं भी अपने घर घर में, या फिर अपना घर बना दिया, स्लीपिंग बैग नहीं बनाया या फिर नहीं रखा है, तो उससे प्रॉब्लम ये होगी जब आप घर से बाहर जाओगे आपको कोई जानवर जानवर नॉक कर देगा या मार देगा, या फिर कोई एनिमी, यानी कि इसमें भी रियल बंदे हैं, ओपन वर्ल्ड गेम है ये, तो जैसे ही एनिमी आपको मारेगा तो आप रैंडम, जैसे देखो मैप में रैंडम ही रिस्पॉन होते रहोगे। अभी मेरे को अगर कोई मार दे तो मैं अपने घर पे नहीं पहुंचूंगा, मैं रैंडम ही कहीं कहीं भी मैप में रैंडम ही रिस्पॉन होता रहूँगा, अपने मकान तक नहीं पहुंच पाऊंगा। उससे बचने के लिए ये बेड जो है आपका रिसो रिस्पॉन एरिया होता है, यानी कि ये आपको वहीं पे जब आप मरते हो तो यहीं पे आप रिस्पॉन हो जाओगे। तो जैसे ही मैंने इसको लगाया, उसके बाद मेरे को कैबिनेट मिल गया। अब बात करें कैबिनेट की, तो देखो आपने क्लैश ऑफ क्लैन खेला होगा या फिर कोई और भी गेम वैसे रॉयल रॉयल जैसी होती है वो सी ओ सी जैसी, तो उसमें उसका टाउन हॉल रहता है जो कि आपकी ऑल जो आपकी गन्स होती हैं उसको आ, उसका मेंटेनेंस रखता है। यानी कि आपके अटैक होता है या फिर कुछ भी होता है तो आपके जो बॉल्स होती हैं, आपकी जो कैनन्स होती हैं, उसका मेंटेनेंस वो रखता है। आप सिंपली टाउन हॉल पे क्लिक करके सब कुछ उनका मेंटेनेंस कर देते हो, रिपेयर कर देते हो। तो यहाँ पे कैबिनेट भी ऐसा ही है और बिना कैबिनेट के लगाए आप घर को डिमोलिश नहीं कर सकते। आई मीन टू से आप कुछ एडिट नहीं कर सकते। ये देखो, अगर ये वाली दीवार मेरे को फोड़नी है, मेरे को नहीं चाहिए, तो डिमोलिश नहीं चलेगा क्योंकि आपके पास अथॉरिटी नहीं है। तो कैबिनेट एक हिसाब से आपका टूल है घर का, यानी कि आपकी जो अलमारी जिसमें आपके घर बनाने के सारे औजार हैं वो आप कैबिनेट को मान सकते हो। अगर आप अपने दोस्त के साथ खेल रहे हो और दोस्त भी आपके साथ आपका घर शेयर कर रहा है, एक टीम में खेल रहे हो, तो आपको कैबिनेट का जो कैबिनेट का जो परमिशंस होती हैं वो उसको देनी पड़ेंगी, तभी वो एडिट कर पाएगा आपके घर को। आई मीन टू से अपग्रेड कर सकता है, उड़ा भी सकता है। भाई बहुत हरामी दोस्त भी होते हैं। हम जब स्टार्टिंग में खेलते थे तो चारों के चारों बंदे अलग अलग घर बनाते थे और भाई उनका जो हमारा झगड़ा होता था तो हमें परमिशन तो मिली होती थी, अलग अलग एरिया में होते थे हम, तो हम जाएंगे उसका बेस उड़ा देंगे भाई, आराम से आ जाएंगे। तो ऐसा कुछ नहीं करना है, हमने जस्ट फन के लिए किया था, तो आप लोग ऐसा मत करना भाई, आप अपग्रेड करने में हेल्प करना, क्योंकि देखो ये ये जो अभी मैंने बिल्कुल छोटा सा घर बना रखा है, बट ये अकेले खेलने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है। आपका जो अपग्रेड या फिर आपको फार्मिंग करनी पड़ेगी। अब फार्मिंग मीन्स आपको रिसोर्सेज कलेक्ट करने पड़ेंगे, जिसमें कि लकड़ी लकड़ी हो गया या पत्थर हो गया, कुछ भी ऐसा है, उसमें प्रॉब्लम आती है फिर। तो ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन बंदे भी हों तो अच्छा रहता है बातें बातें करने में। और हाँ, इसमें VOICE CHAT नहीं है, गेम में VOICE CHAT नहीं है, मेरे को तो दिखी नहीं है, बट वैसे होगी तो अलग बात है, बट मेरे को दिखी नहीं है। तो अगर आप अपने दोस्त के साथ खेलना चाहते हो तो मेक श्योर आप डिस्कॉर्ड जरूर ज्वाइन कर लेना। अगर आपके पास एक अच्छा सर्वर नहीं है तो भाई आप मेरे सर्वर को ज्वाइन कर सकते हो। उसमें काफ़ी सारी मैंने लॉबीज़ बना रखी हैं, सोलो की, डुओ की, स्क्वाड की, और भी लॉबीज़ मैं आपके लिए बना दूंगा। तो उसमें सिंपली आप रजिस्टर कर देना अपना, मेरे सर्वर पे ज्वाइन कर लेना, जो कि मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप डाउनलोड करके अपने दोस्त के साथ खेल सकते हो। तो देखो अभी मैं कैबिनेट लगा रहा हूँ, कैबिनेट मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। देखो जैसे ही कैबिनेट लगा तो मेरा मिशन आ गया, ऐड ऐड मेंटेनेंस मटेरियल, यानी कि मेंटेनेंस मटेरियल मेरे को देना पड़ेगा। तो मेंटेनेंस मटेरियल देते हैं यहाँ पे। तो देखो अभी इसका भी सिंपल बता देता हूँ। काफ़ी सारे जो दोस्त थे वो मेरे को पूछ रहे थे, सब्सक्राइबर्स पूछ रहे थे भाई लोग कि भाई हम लोग इसमें घर बना रहे हैं और थोड़ा सा टाइम बाद हम लोग जब आते हैं तो हमारा घर भाई वहाँ पे होता ही नहीं है कुछ भी। तो देखो मेंटेनेंस का बहुत रोल होता है आपके मकान को खड़ा रखने में। ये कुछ ऐसा ही है जैसे कि आपका खुद का असली मकान है और उसमें काफ़ी टाइम हो गया तो कई कोई दीवार होती है, कोई कलर होता है, वो वो निकल आता है, पपड़ी सी निकल आती है, तो आप क्या करते हो, उसको रिपेयर करते हो। तो ऐसा ही इसमें है। देखो यहाँ पे देखो, अगर देखो रेड नंबर पे ये दिख रहा है वुड, यानी कि इसको अभी आपका घर लकड़ी का है तो अभी इसको लकड़ी ही चाहिए मेंटेनेंस के लिए। तो वुड दो वुड लेता है ये तीस मिनट में, यानी कि मेंटेनेंस के लिए दो वुड खा जाएगा ये मेंटेनेंस में, पूरे आपके घर का हेल्थ फुल रहेगा। तो यहाँ पे अरे ओए भाई चचा तू किधर आ गया? अरे यार यहाँ पे यार ये बंदा आ गया भाई, ये क्या बंदा है भाई। मैं यहीं पे रिस्पॉन होऊंगा। इसने अभी तक मेरा ना मेरा बेड नहीं उड़ाया। देखो अभी ये देखो यहाँ पे मैं आया, यहीं पे ये बंदा है भाई, इसके पास लकड़ी है। ए भाई मेरे को मत मारना रे भाई, तू बहुत हरामखोर बंदा है भाई। देखो मेरे पीछे पड़ गया भाई। तो देखो अभी मैंने लॉक भी नहीं लगा रखा था, thank God मैंने मेरे पास वो बेड था तो मैं अपने घर के पास ही रिस्पॉन हुआ। और अभी अगर मैंने देखो कैबिनेट भी लगा दिया तो मैप में मेरा कैबिनेट भी शो हो रहा होगा। देखो मेरा कैबिनेट भी शो हो रहा है, ये मेरा कैबिनेट है, बट यहाँ पे लूटेड हो चुका है, इसने लूट कर लिया। बट मेरे को ये समझ नहीं आ रहा भाई तूने लूट क्या किया। अभी तक तो मैं बिल्कुल जीरो बटा सन्नाटा था मेरे पास, मैंने तो अभी लकड़ियाँ तक नहीं डाली हैं उसमें, हद ही है भाई तेरा। इसने भी देखा होगा कि बंदा अभी नया नया आया है भाई, पड़ोसी है तो भाई सीधा घर में ही घुस आया। ऐसे भी पड़ोसी हमें नहीं चाहिए भाई, ना चाहिए, तू चला जा भाई मेरे घर से यार। मैं अभी बिल्कुल न्यू है और तू मेरे को ये अपनी आंख दिखा रहा है। तो देखो गाइज मैं फटाफट से यहाँ आता हूँ, इसने मेरे को मार दिया है बट कोई बात नहीं, ये फिर से आएगा भाई। अभी अपन के पास कुछ नहीं है, जब हो जाएगा तब इसको देखी जाएगी। तो गाइज अभी देखो दो वुड खाएगा ये तीस मिनट में। तो अभी मैं इसमें लकड़ियाँ डाल देता हूँ, इस पर क्लिक करके ज़्यादा नहीं, वन एक सौ नब्बे डाल देता हूँ, ठीक है। एक सौ नब्बे लकड़ी डाल दी मैंने, और जैसे ही लकड़ी मैंने डाली मेरे को लॉक मिल गया। मेरे को लॉक की बहुत ज़रूरत है भाई। सबसे पहले मैं यहाँ पे दरवाजे पे इंस्टॉल करूँगा लॉक, ठीक है। अब मैंने लॉक लगा दिया है तो वो बंदा मेरे घर के अंदर नहीं आ सकता। अब मैंने लॉक लगा दिया तो मेरे को यहाँ पे लो वर्क बेंच मिला।
लो वर्क बेंच का काम बेसिकली आपकी जो बेसिक्स चीज़ें होती हैं, इसमें आप आ, समझ रहे हो, लो वर्क बेंच बिल्कुल स्टार्टिंग का, इसमें टूल्स होते हैं, तो इसमें आप बेसिकली चीज़ें बना सकते हो। जैसे लो बेंच में आपके हेलमेट मिलेंगे, किचन नाइफ बनेगा आपके, तो बिल्कुल स्टार्टिंग के लिए, घर की सजावट के लिए। अभी मैं आपको बताता हूँ। ये इसको लगा दिया, इसको लगाने के बाद मेरे को सिंपल रिवॉल्वर है आई थिंक, हाँ सिंपल रिवॉल्वर बनाने की रेसिपी खुल गई है। तो यहाँ पे देखो आप क्या क्या बना सकते हो, ठीक है। यूज़ पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे रिसर्च, यहाँ पे देखो हेलमेट है, आर्मर है, गार्ड है, हाइड बूट है, किचन नाइफ है, आयरन एक्स है, वुड लेदर है, लार्ज साइन है, नॉर्मल साइन, चेयर, रग, वही घर वाली बिल्कुल सिंपल सी। और हाँ, छोटी रिवॉल्वर आप ज़रूर बना सकते हो इसमें। तो बहुत सारे बंदों ने कमेंट कर रखा था कि रिवॉल्वर कैसे बनाएं। देखो एक बार रिवॉल्वर जो बनती है, जैसे मैं स्टेप फॉलो कर रहा हूँ, इनके जो मिशंस है वो पूरे कर रहा हूँ, वो आपको वैसा मिल जाएगा, यानी कि आपको फ्री में मिल जाएगा। अभी देखो सामान सबसे ज़रूरी होता है सामान। आप कोई सा भी चीज़ बना रहे हो, आप अब पहले क्राफ्टिंग के बटन पे क्लिक करो, आइटम्स में जाओ। ज़्यादातर तो ये चीज़ें बैटल पे होती हैं, बट बेसिक पे भी होती है रिवॉल्वर। तो रिवॉल्वर बनाने के लिए 125 आयरन बार चाहिए, जो कैसे बनेगा मैं आपको आगे बताऊंगा। इसमें चाहिए क्लोथ, क्लोथ चाहिए 25। क्लोथ कहाँ से मिलेगा? देखो अभी मैप में आप ये ग्रीन वाले पत्ते देख रहे हो ना मैप में, वो है क्लोथ, इसको आपको कलेक्ट करना पड़ेगा। और बात करें तो मटेरियल बैरल की होगी, तो मटेरियल बैरल जो होगा वो आपको ड्रम फोड़ने से मिलेगा। ज़्यादातर तो ड्रम फोड़ने से मिलता है, बाकी आपको गेम में बोट भी मिल जाते हैं तो उसमें से भी मिल जाता है, तो टेंशन की बात नहीं है, आप आराम से बना सकते हो। तो अभी हम लोग बनाते हैं अपने लिए रिवॉल्वर। तो रिवॉल्वर बनाने के लिए क्राफ्ट पे क्लिक किया, रिवॉल्वर पे क्लिक किया और क्राफ्ट, और हमारा क्राफ्ट स्टार्ट हो गया। तो हमारे पास आ जाएगी अब रिवॉल्वर। और मेरे को एक और लॉक कोड मिला है, तो मैं लॉक कोड यहाँ पे भी इंस्टॉल कोड पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे भी कोड लगा देता हूँ। गाइज मेरे दोनों तरफ के कोड लग गए हैं। और यहाँ पे देखो मेरा जो हेल्थ है वो तो 100 है, बट यहाँ पे मेरा food level and water level काफ़ी डाउन होने वाला है। तो अभी तो ज़्यादा डाउन नहीं है, वैसे है चल जाएगा, थोड़ा देर चल जाएगा, बट ये मेरे को रिकवर करना पड़ेगा। अब फूड लेवल तो मैं इससे रिकवर कर सकता हूँ मशरूम से, बट मेरे को जो वाटर लेवल है वो पानी जो होता है, पीने वाला पानी जो होता है, उससे कवर करना पड़ेगा। अब मैं यहाँ पे सबसे पहले वाटर लेवल कलेक्ट कर लेता हूँ, यानी कि अपना वाटर लेवल जो है वो फुल कर लेता हूँ, पानी पी लेता हूँ, क्योंकि देखो खाना तो हमें मिल जाएगा, कहीं ना कहीं तो मिल ही जाएगा, बट सबसे ज़रूरी जो होता है वो पानी होता है। पानी के बिना गाड़ी नहीं चलती। चलिए तो अब चलता हूँ मैं पानी के पास और कर लेते हैं भाई ये काम भी।
अभी सबसे पहले पानी के पास जाना है और ये भी तो कंफर्म करना है ये पीने वाला है या है या नहीं। फायर बटन के ऊपर आप कल देख रहे हो, आइकन देख रहे होगे, तो ये पानी पीने वाला है। अगर ब्लू साइन आ रहा है तो इसका मतलब पानी पीने लायक है। अगर ब्लू साइन नहीं आ रहा तो उस पानी को मत पीना, आपकी हेल्थ डाउन हो जाएगी। तो गाइस अभी हम लोग ने पानी भी पी लिया है और अगर आपके सामने यानी कि आसपास पे पानी का रिसोर्सेज नहीं है तो टेंशन की कोई बात नहीं है। मैप में देखो अभी आपको बेरीज दिख रही होंगी यहाँ पे, तो आप बेरीज खाओगे तो भी आपका वाटर लेवल जो है वो आपका बढ़ेगा। तो अभी यहाँ पे मेरे को एक बेरीज दिखी, ये देखो बेरीज दिखी है रेड रेड कलर की, तो इसको कलेक्ट करते हैं और अभी आपको देखते हैं, दिखाते हैं कि वाटर लेवल कैसे बढ़ता है। इससे काफ़ी बढ़ता है। जैसे देखो अभी देख ही लेते हैं, पहले तो ज़्यादा बढ़ता था, अब देखते हैं कितना बढ़ता है। ये ये कहाँ गई रे बेरी? चलो तो ये बेरी रही, बेरी मिल गई मेरी, मेरे को बेरी के बैर मत तोड़ो, हम तो तोड़ेंगे। चलो इसको करते हैं गैदर। और खाता बहुत अच्छे स्टाइल से है, ये देखो। <laughs> खाता बहुत अच्छा है। चलो तो अभी और आ, खाना इसके साथ देखो आपका फूड लेवल भी बढ़ेगा एंड आपका वाटर लेवल भी बढ़ेगा, यानी कि आपको प्यास भी नहीं लगेगी और खाने का जुगाड़ भी हो जाएगा। तो खाने का जुगाड़ भी देखो 146 हो गया मेरा। आ, एक बेरी से, यानी कि एक बेरी से तीन बेरीज मिलती हैं, तीन बार आप उसको खा सकते हो। यार एक तो यहाँ पे मच्छर बहुत हो गया, मच्छर काट रहे हैं। तो अभी हम लोगों ने कर लिया है, रिवॉल्वर का काम हो चुका है, हमारा घर सिक्योर हो चुका है। सिक्योर मीन्स लकड़ी का हो चुका है, प्लस उसमें लॉक लग चुका है, तो बाहर के बंदों की नज़र से बचेगा। और अभी हम लोगों को क्या करना है कि हमें करना है स्टोन कलेक्ट, स्टोन कलेक्ट करना है और इसको करना है अपग्रेड स्टोन में। वैसे मैंने बहुत अच्छी बनाई है, सुबह हो गई भाई, ग्राफिक्स देखो। मैं अभी अपनी ग्राफिक्स की सेटिंग करके बताऊं तो मैं एचडी में देख खेल रहा हूँ, अल्ट्रा हाई पे नहीं खेल रहा। तो मैं हाई पे खेलूँगा तो वो प्रॉब्लम हो जाएगी। अभी अभी क्या करते हैं हम, क्या करते हैं, रुको। अभी हम लोग स्टोन जो है वो कलेक्ट कर लेते हैं। और स्टोन कलेक्ट करने के लिए हमें मैप में देखना पड़ेगा। मैप में देखो आपको ये स्किनी कलर के दिख रहे होंगे, ये जो स्किनी कलर के दिख रहे हैं यही है स्टोन। इनको हमें फोड़ना है। फोड़ने के बाद जो हमें पत्थर मिलेगा, एक मिनट एक मिनट एक मिनट यार, मैं सबसे पहले ना अंदर जाके ये चेक कर लेता हूँ कि मुझे ये, अगर ये पूरा बेस जो है वो स्टोन का करना है तो मुझे कितने पत्थरों की ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले अंदर जाते हैं हम लोग, और अंदर जाने के बाद हमें पता चलेगा कि कितना हमें स्टोन चाहिए। तो अपग्रेड पे क्लिक करते हैं, ठीक है। लकड़ी से हमको पत्थर करना है तो 4650 मटेरियल लगेगा। आप नीचे की लेफ्ट कॉर्नर पे देख रहे होंगे। चलो बढ़िया है, तो अभी हमारे पास <laughs> नहीं है। तो चलिए हम लोग कलेक्ट करते हैं 4000 पत्थर। ओ माय गॉड, चलो ये तो स्टार्टिंग के लिए काफ़ी है। अभी बिल्कुल छोटा सा बना रखा है, तभी तो मैंने छोटा बना रखा है, क्योंकि मैं यार अकेला अभी सोलो खेल रहा हूँ और जब आप लोग भी मेरे साथ खेलोगे तो यार काफ़ी मज़ा आएगा। तो मैंने, मैं फिर बोल रहा हूँ कि जो भी बंदा हमारे साथ खेलना चाहेगा, मेरे साथ खेलना चाहेगा, आप अपनी लियोस की आईडी कमेंट में ज़रूर पिन, सॉरी बता देना, मेरे को कमेंट कर देना, मैं आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज दूंगा। तो गाइस लियोस की भी वीडियो आपको डेली आएगी, ठीक है, टेंशन की बात नहीं है। अब आप ऐसा मत बोलना कि यार ये एक वीडियो डालेगा फिर गायब हो जाएगा, और आप लोग बोलोगे कि यार ये बार बार उस तरफ क्यों देख रहा है। यार उस तरफ मेरा जो, अ, वेबकैम है वो, वो चल रहा है, या पूरा सेटअप है, मैं देख रहा हूँ कि वो चल रहा है या नहीं चल रहा, मैं चेक कर रहा हूँ बार बार। तो मैं कहाँ जा रहा हूँ? अच्छा ओ सॉरी, मैं पत्थर, पत्थर करने जा रहा हूँ ना। चलो तो मैं फटाफट से पत्थर कर लेता हूँ। तो गाइस फाइनली हम लोगों की स्टोन की लूट हो चुकी है, I mean to से फार्मिंग हो चुकी है, और अब हम लोग जा रहे हैं अपनी बेस की तरफ और फटाफट से हम लोग अपने बेस की तरफ जाएंगे और फुल अपग्रेड करेंगे। यस, स्टोन क्या कर देंगे हम अपने बेस को, और उसके बाद हम लोग आयरन पे काम करेंगे। हमें बेसिकली, अ, फर्नेस चाहिए होगा। फर्नेस बनाने के लिए हमें क्या-क्या लगेगा गाइस, ये रहा हमारा फर्नेस। के लिए हमें चाहिए 200 पत्थर, 100 लकड़ी और 30 चाहिए हमें तेल के कैन। और तेल के कैन कैसे बनते हैं यार, तेल के कैन काफ़ी ज़्यादा चीज़ों में आते हैं। हम्म, काफ़ी ज़्यादा चीज़ों में आते हैं ये। ये आपके बेसिकली, अम, क्या बोलते हैं उसको, हाँ ये आपका बाइक वाइक जो होता है फ्यूल, उस पर काम आता है तेल। प्लस अगर आप कुछ लाइटिंग वाइटिंग कर रहे हो तो उसमें आता है यूज़। एंड काफ़ी सारे, अ, बॉम्ब होते हैं उसमें बनाने में काम आता है ये। तो अभी हम लोग फटाफट से अपने घर की तरफ चलते हैं एंड उसके बाद देखते हैं कि हम लोग क्या क्या चीज़ें बना। अरे मेरा बेस कहाँ गया? अच्छा ये हाँ पे है बेस मेरा। ये भाई ये, ये क्या खुला हुआ है पेटी सा, यहाँ पे कुछ पेटी सा खुल के आ रहा है। चलो पेटी, पेटी बाद में देखेंगे, पहले अपने घर को ना फुल कर देते हैं मैक्स, I mean to से भाई स्टोन का करते हैं, फुल मैक्स नहीं होगा अभी। तो अभी हम लोग स्टोन का कर देते हैं एंड उसके बाद हम लोग आयरन का जुगाड़ करेंगे। आयरन कैसे क्या करना है वो हम लोग करेंगे, फर्नेस बनाएंगे, प्लस हम लोग आयरन लगा देंगे बनाने में। और मुझे लगता है जहाँ तक कि मेरे को स्टोन करने के बाद मेरे को मेंटेनेंस अच्छा खासा देना पड़ेगा, यानी कि हज़ार दो हज़ार स्टोन इसमें डालने पड़ेंगे। तो चलते हैं अपने बेस की तरफ। एंड कहाँ गया मेरा बेस?
अरे गेट कहाँ है? तो गेट के पास पहुंच गए और अपने कैबिनेट के यहाँ पे चलते हैं एंड यहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं। और देखो अपग्रेड, जैसे ही आपके पास मटेरियल फुल है, अपग्रेड का वो ऑप्शन जो है वो अपने आप ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे रेडी, थ्री टू वन गो। Sound तो आ गई। अरे वाह सर जी, देख रहे हो पत्थर का बन गया, पत्थर के सनम, हम पत्थर के सनम है और हमारा घर भी पत्थर का है। नाइस, हमारा दिल भी पत्थर का है। तो स्टोन देखो, स्टोन की रिक्वायरमेंट बढ़ गई है। स्टोन चाहिए से दस स्टोन चाहिए तीस मिनट में। तो मैं अभी फ़िलहाल ये दे देता हूँ। और मेरा जो मेंटेनेंस टाइम है आप ऊपर देख रहे होंगे, मेंटेनेंस टाइम मेरा बारह घंटे का बढ़ गया है। ओके, जैसे कि कंस्ट्रक्शन, इसमें कंस्ट्रक्शन लिमिट भी है, बेस लिमिट भी है। तो आप जितना बेस बनाओगे इस वो इसमें लिमिट रहेगी। ऐसा नहीं है कि आप पूरा मैप में हवेली बना दो अपनी। खैर इतना बड़ा बेस बनाने के लिए, उसको मेंटेनेंस देने के लिए काफ़ी ज़्यादा आपको फार्मिंग करनी पड़ेगी। बट डोंट वरी, अभी हम लोग जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं वैसे? हाँ, हम लोग जा रहे हैं थोड़ा सा और स्टोन करने, ज़्यादा नहीं, बस दो तीन स्टोन और कर देंगे, हज़ार या फिर छः सौ, चार सौ, पाँच सौ जितना हो जाएगा हमसे हम वो कर देंगे। यहाँ पे रहा स्टोन एंड स्टोन को हम लोग कर लेते हैं कलेक्ट और इस पर जिगल देते हैं, दे जिगल पे जिगल, यानी कि अपनी जॉयस्टिक को लेफ्ट राइट करते रहते हैं, जिससे कि हमारा जो काम होगा वो जल्दी हो जाएगा। खैर मेरा निशाना लग नहीं रहा, निशाना अगर आपका लग जाता है तो भाई जल्दी हो जाएगा ये काम। तो गाइज देखो अभी रात के एक बजे हैं, भाई रात के डेढ़ बजे मैं ये रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ और सुबह मैं एडिट करके डाल दूंगा। भाई एक लाइक ज़रूर कर देना भाई मेहनत के लिए। तो अभी हम लोग जा रहे हैं स्टोन की खोज में और प्लस हमें स्टोन थोड़ा ज़्यादा कलेक्ट करना पड़ेगा, यानी कि दो सौ तो ज़्यादा कलेक्ट करना ही पड़ेगा, क्योंकि हमें फर्नेस बनाना है तो उसमें भी लगेगा। और यार ये पता नहीं अभी मैं पंखा यूज़ नहीं कर रहा हूँ, फ़ैन यूज़ नहीं कर रहा, नहीं तो नॉइस आएगा। तो मच्छर बहुत काट रहे हैं यार कसम से, कभी लेफ्ट कभी राइट, तो हिलना डुलना, शेकिंग इफेक्ट, ऐसा मत सोचना कि मैं शेकिंग ऐसे डांस वांस कर रहा हूँ। तो वो यार मच्छर वच्छर बहुत काट रहे हैं, इनका जुगाड़ मैं कल करता हूँ। तो अभी मेरे पास वैसे कितने स्टोन हैं यार, तीन सौ स्टोन है ना, चलो ठीक है दो तीन स्टोन और कर लेता हूँ। और यहाँ पे यार बंगले बंगले खूब भाई, बहुत ज़्यादा कॉलोनी है यहाँ पे, तो यहाँ पे ना अटैक वटैक काफ़ी होंगे, तो मेरे को अपना बेस काफ़ी एडवांस रखना पड़ेगा। मैंने सोचा था यार कि यहाँ पे कम बंदे होंगे, बट यहाँ पे ऐसा है ना कि आप लोगों को दिखाने के लिए, अरे भाई मैंने, मैं क्या कर रहा था कि मेरी जो डिस्प्ले थी वो मैंने इस पे रखी थी, यानी कि मैं लूट कर रहा था तो मैंने ग्राफिक्स जो है वो लो करके रखे थे। अब सही लग रहा है, अब मैं स्क्रीन पे देख रहा हूँ तो अब अच्छा लग रहा है भाई। I am really sorry, मैंने ग्राफिक्स लो करके रखे थे क्योंकि यार लूट करते टाइम ना मैं लो रख रहा था, अभी रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो मैं हाई कर रहा हूँ। तो अभी हम लोगों को चाहिए स्टोन। अरे वाह, मैप देख रहे हो, तीन तीन स्टोन मेरा वेट कर रहे हैं, बस इसी से अपना जुगाड़ हो जाएगा भाई, जो मेरे को चाहिए वो हो जाएगा भाई। तो अभी चलते हैं अपनी मंजिल की तरफ। तो यहाँ पे हम लोगों को स्टोन करना पड़ेगा, स्टोन करते हैं। और यहाँ पे भाई बंदे के फुटप्रिंट्स, अरे भाई एक ही किचन नाइफ से इसने मेरे को डाउन कर दिया यार। देखो अभी मेरे ये ये बंदा मेरे पीछे पड़ा हुआ है भाई, ये वही बंदा है जो हमारे घर पे घुसा था, ए एल डी थर्टी एट। ये जो ए एल डी थर्टी एट है यही मेरे घर पे घुसा था। तो अभी जी आ, कर लेते हैं। अभी देखो मेरा जो रिस्पॉन रहेगा वो मैं अपने घर के अंदर ही रहूँगा। नाइस, वेरी नाइस। अभी देखो इसको ओपन करता हूँ, और वो बंदा था उस साइड पे, तो मेरा क्या क्या गया, वैसे ज़्यादा कुछ खास गया नहीं है, मेरे पत्थर भी वैसे ही सेव है। और अभी नूपंती में कुछ था भी नहीं। अरे ये कौन है? अरे ये रियल बंदा है भाई, ये रियल बंदा है भाई, इसके साथ टीम अप करेंगे क्या? ये इसका नाम क्या है, इसका नाम क्या है? मेरे को दोस्त मिल गए, ब्रिंग ब्रिंग मी थैनोस, इसका नाम है ब्रिंग एन डब्ल्यू वाई। तो इसको मैं ऐड कर सकता हूँ क्या? हाँ इस पे ऐड कर सकता हूँ मैं, प्राइवेट चैट कर सकता हूँ। प्राइवेट चैट करते हैं, हाय। ये ये इस आईडी पे मेरा नाम बोट अनीश है। <laughs> अरे इसने इसने भाई अपनी वाली आईडी ओपन करी है मेरे छोटे भाई ने भाई, मैं तब भी बोलूँ यार, बट इसमें इसकी आईडी पे भी ना बोट भाई रोज इमोट है, मैं तभी कंफ्यूज हो गया भाई। इसमें मैंने ये रखा है ना, क्या है बोलूँ भाई, इसको मैं ऐड करता हूँ भाई, पर्सनल मैसेज देखना भाई। चलो ऐड करते हैं इसको, रिक्वेस्ट सेंड करते हैं। और चलो तो अभी इसकी आईडी से ही मैं यहाँ पे आया हूँ, तो इसकी आईडी पे मेरे को खेलना पड़ेगा भाई। <laughs> मेरे को अभी पता चला, मैं देख रहा हूँ भाई बोट भाई किसका नाम है भाई, बोट। डू यू नो अंग्रेजी? काफ़ी यार इंडियन जो प्लेयर्स होते हैं ना, उन्होंने भी अपना नाम ऐसे ही रखा होता है, डू यू नो इंग्लिश। <laughs> क्या आप अंग्रेजी को जानते हो?
<laughs> कौन है वो? <laughs> यार तू नहीं बोलने वाला यार, तू बैठा रहे भाई, मैं जा रहा हूँ स्टोन कलेक्ट करने। ठीक है तो स्टोन कलेक्ट करते हैं एंड उसके बाद, अरे मेरा ये दोस्त बन गया क्या? नहीं ये मेरा दोस्त नहीं बनाया अभी, चलो कोई बात नहीं। तो हमें स्टोन कलेक्ट करने हैं, स्टोन हमारे फर्नेस के लिए काम आएंगे एंड हमारे जो, अ, बाकी काम होंगे वो जैसे कि मेंटेनेंस देना उसमें भी काम आएंगे। तो मैं स्टोन की तरफ बढ़ता हूँ। वैसे ये मेरा पड़ोसी है, ये पड़ोसी अच्छा है पर दूसरा बड़ा हरामी है भाई, ए एल डी नाम का जो है बंदा ना, वो बहुत हरामी है। उसका कोई पता नहीं भाई वो कहाँ से अटैक करेगा वो पता नहीं। मेरे को एक, एक आंख अपनी वहीं पे यूज़ करनी पड़ेगी। अभी मैं उसकी तरफ भी देखता रहूँगा क्योंकि यार वो पीछे से भाई किचन नाइफ लेके आ गया और किचन नाइफ के एक ही शॉट से बंदा मर जाता है भाई। खतरनाक ही है वो वेपन। वेपन अच्छा है वैसे वो, वो ड्रम फोड़ने में भी बहुत अच्छा है। ड्रम अगर आप फोड़ोगे तो आप ये हॉकी स्टिक से फोड़ सकते हो, वो उसमें भी कम डैमेज में जल्दी फूट जाता है वो ड्रम। और किचन नाइफ के तो यार एक शॉट से ही फट जाता है वो। चलो तो 870 आई थिंक इनफ है, 600 वहाँ पे डाल दूंगा और 200 अपने काम पे आ जाएगा। सही है, अपने पास नहीं रखूंगा क्योंकि यार कभी ऐसे बंदा मार दिया तो भाई ख़त्म, खलास गया, टाटा बाय बाय। चलो तो अभी अपन चलता है घर के अंदर एंड मेंटेनेंस दे देता है। मेंटेनेंस देने के बाद अपन फिर कल अपनी बागड़ बनती पार्टी के साथ आएगा और मचाएगा। चलो तो यहाँ पे मैं दे देता हूँ इसको, मेरे को बस 200 छोड़ना है ना, तो 670 दे देता हूँ इसको। चलो 670 इसको दे दिया। मेरे पास 46 आवर का टाइम बच गया, यानी कि मेरा जो बेस है वो 46 घंटे रहेगा। चलो दैट्स नाइस। आज, आज हम लोगों ने क्या किया, आज हम लोगों ने अपना जो घर है वो कर लिया है स्टोन का। अभी स्टोन का कर लिया है तो काफ़ी सारी चीज़ें अभी हमें करनी है भाई। अभी इसको अपग्रेड करना है, घर को अपग्रेड करना है, फर्नेस लगाना है, बहुत सारा काम होने वाला है गाइस। तो यार आज की वीडियो में बस इतना ही। कल की जो वीडियो आएगी उसमें हम कंटिन्यू करेंगे, अगला वाला जो डे 2 रहेगा हमारा उसमें हम लोग घर को मैक्स करेंगे और आगे जो भी हमारा अनलॉक होगा उसको हम बनाएंगे, क्राफ्ट करेंगे और आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। गाइज अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक जरूर करना एंड चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। नेक्स्ट वीडियो एक दिन के गैप के बाद आ जाएगी, आई प्रॉमिस टू यू। ठीक है, तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।